स्वागत है साथियों आपके अपने ही चैनल MASTERMIND पे। साथियों ये सीरीज है pedagogy स्पेशल का। इसके अंतर्गत पढ़ेंगे हम लोग स्वनिम, रुपिम, वाक्य विन्यास एवं अर्थविन्यास। ये चार टॉपिक हमेशा आप एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन रहता ही रहता है। एक मार्क्स का क्यों नहीं हो या दो मार्क्स का क्यों नहीं हो, किसी भी टेट में हमेशा इससे क्वेश्चन आता ही आता है। तो चलिए साथी, जो साथी अभी तक ctet का फॉर्म नहीं भरे हैं कृपया जाइए और फॉर्म को भर दीजिए। चलिए अब शुरू किया जाए स्वनिम। भाषा के भाग के अंतर्गत हम लोग को पढ़ना है। अध्ययन के दृष्टिकोण से भाषा को निम्नलिखित भागों में बांटा जा सकता है, जो निम्न प्रकार है। पहला यानी कि स्वनिम, Phoneme यह ध्वनि की सबसे छोटी इकाई होती है। याद रखिएगा, स्वनिम क्या होता है? ध्वनि की सबसे छोटी इकाई, जिनका अपने आप में कोई विशेष अर्थ नहीं होता है। लेकिन यदि हम स्वनिम को किसी शब्द के साथ लगा देते हैं तो उसका अर्थ परिवर्तन कर देता है। जैसे अ, आ, ई, त, ये सब क्या है साथियों? स्वनिम है। वहीं आपको एग्जाम में बोल दे कि थ, फ, च कौन सी ध्वनियां है, तो साथियों वो स्वनिम है, क्योंकि वह ध्वनि की सबसे छोटी इकाई है। चलिए अब आगे की तरफ पढ़ा जाए। कह रहा है दूसरा नंबर रुपिम, यानी कि रुपिम शब्द का छोटा रूप होता है। जब बच्चे को स्वनिम का ज्ञान होता है तो वह शब्दों को सीखना प्रारंभ कर देता है। पहले बच्चों को क्या होगा ज्ञान? स्वनिम होगा। इसके बाद रुपिम से शब्द का ज्ञान हो जाता है। बौद्धिक विकास पूर्ण होने के कारण वह छोटे-छोटे शब्दों को बोलना सीखता है। इनका स्वयं में भी अर्थ है, जैसे अच्छा, आना, तबला, आंख, ये सब क्या है साथियों? रुपिम है। अगला पढ़ना है साथियों वाक्य विन्यास। वाक्य विन्यास के अंतर्गत देखेंगे भाषा का नियम वाक्य विन्यास के अंतर्गत आता है। याद रखिएगा, वाक्य विन्यास का अर्थ होता है वाक्य की संरचना से अर्थात कर्ता, कर्म तथा क्रिया का उचित स्थान पर निर्धारण। वाक्य विन्यास के अंतर्गत हर शब्द को क्रमिक रूप से रखा जाता है। जैसे रमेश खाना खा रहा है, इस वाक्य के सभी शब्द क्रम में है। यदि हम लिखते हैं कि रमेश खाना खा रहा है, खाना रमेश खा रहा है, तो यह क्रम में न होने के कारण गलत है। तो वाक्य विन्यास यही कहता है कि उसको क्रमबद्ध में रखिए तब सही होगा। जैसे एक यहाँ पे एग्जाम्पल दिया गया है, रमेश खाना खा रहा है, इस वाक्य के सभी शब्द क्रम में है। यदि हम लिखते हैं कि खाना रमेश खा रहा है तो यह वाक्य क्रम में न होने के कारण गलत हो जाएगा।
अगला टॉपिक है साथियों अर्थविन्यास, इसको देखेंगे। जब वाक्य में जब वाक्य में दिए गए सभी शब्द अर्थपूर्ण हो तो उसे अर्थविन्यास कहते हैं। उदाहरण के लिए रमेश कॉफी पीता है, इस वाक्य के सभी शब्द अर्थपूर्ण है, लेकिन इस वाक्य को हम ऐसे नहीं बोल सकते कि रमेश कॉफी खाता है, क्योंकि कॉफी को खाया नहीं पिया जाता है। तो साथियों अर्थविन्यास में क्या हुआ कि सभी शब्द जो है अर्थपूर्ण हो तो अर्थविन्यास कहलाता है। जो साथी इस चैनल पर नए हैं कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे और बेल आइकन को प्रेस कर देंगे ताकि हमारा कोई भी वीडियो जाए साथियों तो आप लोगों तक जल्द से जल्द पहुंचे। और इस वीडियो को आप अपने सभी ग्रुप में, आप अपने सभी मित्रों के पास शेयर करें जो ctet का तैयारी कर रहे हो या kvs का तैयारी कर रहे हो या mptet का तैयारी कर रहे हो, उन सभी साथियों तक शेयर कर दीजिए ताकि वे भी देख सकें और एग्जाम में अच्छा मार्क्स कर सकें। अगर साथियों मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिए और कमेंट में अपनी राय ज़रूर दीजिए। फिर मिलते हैं साथियों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।